चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं और देखते हैं कि ये क्वेश्चन किस तरीके से करना है। और जितने भी क्वेश्चंस आपको ये कराए जा रहे हैं सभी महत्वपूर्ण क्वेश्चंस में से एक है ना, सब महत्वपूर्ण क्वेश्चंस हैं। तो लिखा हुआ है let A B and C be the sets such that, भाई तीन सेट दिए गए हैं ना, ए बी और सी, तो वहाँ पर ए और बी और सी कुछ इस तरीके से दिए हैं कि A union B A union C के बराबर है, यानी सेट ए और सेट बी का यूनियन करो या सेट ए और सेट सी का यूनियन करो, दोनों एक ही बात है ना। तो A union B A union C के बराबर है और ए इंटरसेक्शन बी और ए इंटरसेक्शन सी भी बराबर है। दो सेट ए यूनियन बी, दो सेट ए और बी उनका यूनियन और ए और सी दो सेट का यूनियन बराबर है और उन दोनों का ही इंटरसेक्शन भी बराबर है, यानी ए इंटरसेक्शन बी और ए इंटरसेक्शन सी भी बराबर है, ठीक। तो आपको ये शो करके दिखाना है कि ऐसा तभी हो पाएगा जब बी सी के बराबर होगा, ठीक है। आपसे कहा गया है there are three sets in such a way that A union B is equals to A union C and A intersection B is equals to A intersection C, then show that A B is equals to C. ऐसा तभी हो पाएगा, ऐसा तभी हो पाएगा जब बी और सी इक्वल हो, ठीक है। चलिए एक काम करते हैं, ये लिख लेते हैं ना जो हमें गिवन है। तो हमें यहाँ पर जो गिवन है वो क्या है, एक तो A यूनियन बी बराबर है A यूनियन सी के और A इंटरसेक्शन बी बराबर है A इंटरसेक्शन सी के, ठीक है जी। ये दो बातें हमें दी हुई हैं। अच्छा एक काम करते हैं ना, इस वाली बात में एक बार हम इंटरसेक्शन <clears throat> एक बार इंटरसेक्शन करते हैं बी के साथ और एक बार इंटरसेक्शन करते हैं सी के साथ। कैसे जरा देखिएगा। तो ए यूनियन बी, ठीक, लेफ्ट हैंड साइड में इंटरसेक्शन करते हैं सी के साथ और ठीक है, और ए यूनियन सी का इंटरसेक्शन करते हैं सी के साथ, ठीक है, ऐसा कर लेते हैं। चलिए अब ए यूनियन बी का इंटरसेक्शन किया मैंने सी के साथ और ए यूनियन सी का भी इंटरसेक्शन किया मैंने सी के साथ, यानी दोनों तरफ सेम क्वांटिटी से मैंने इंटरसेक्शन कर दिया। चलिए ऐसा कर सकते हैं। अच्छा ये डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी लगा दो यहाँ पर, तो डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी से क्या हो जाएगा, ठीक है, मैं एक बार दोबारा बता देता हूं, A plus B multiply by C, तो ये हो जाएगा A multiply by C plus B multiply by C. तो यहाँ पर ये लिखा हुआ है ए यूनियन बी का इंटरसेक्शन सी, तो ये हो जाएगा ए इंटरसेक्शन सी, जैसे कि ये हुआ था ए इंटू सी प्लस यानी यूनियन बी इंटू यानी बी इंटरसेक्शन सी। तो डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी लगा दीजिए, तो ये हो जाएगा A intersection C union B intersection C, और सामने हो जाएगा ए, अच्छा सामने तो आप ऐसे ही देख लीजिए भाई, ए यूनियन सी में, ए यूनियन सी में और सी में क्या कॉमन है, सी कॉमन है। ए यूनियन सी और सी दोनों में क्या कॉमन है, सी कॉमन है, सिंपली सी आ जाएगा, ठीक।
अच्छा, A intersection C union B intersection C, ठीक है, तो ए इंटरसेक्शन सी को मैं लिख सकता हूं ए इंटरसेक्शन बी, तो मैंने लिख दिया A intersection B union B intersection C, ठीक है जी, ऐसा मैंने लिख दिया और ये बराबर कर दिया मैंने सी के, ठीक। Let it be equation number one. अब जिस प्रकार से आपने शुरुआत करी थी, जिस प्रकार से आपने A union B is equals to A union C लिखा था, अब वैसे ही लिखें। पिछली बार आपने इंटरसेक्शन करी थी सी की, इस बार इंटरसेक्शन कर दो आप बी की, तो बी की आप इंटरसेक्शन कर दें, तो ए यूनियन बी में इंटरसेक्शन कर दें बी की और इधर भी आप इंटरसेक्शन कर दें बी की। तो यहां पर ध्यान से देखें, ए यूनियन बी में और बी में क्या कॉमन है, ठीक है। ए यूनियन बी का जब इंटरसेक्शन बी के साथ होगा तो ए यूनियन बी और बी दोनों में क्या कॉमन है, बी कॉमन है, तो बी आ जाएगा। अच्छा, डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी लग जाएगी तो क्या हो जाएगा, ए इंटरसेक्शन बी, सुनो ध्यान से, A intersection B union C intersection B, ठीक, सी इंटरसेक्शन बी। अच्छा, तो A intersection B union C intersection B लिखो या बी इंटरसेक्शन सी लिखो, एक ही बात है, ठीक। तो let it be equation number two. अच्छा, A intersection B, A intersection B union union B intersection C किसके बराबर है, एक बार सी के और एक बार बी के। From first and second this implies B is equal to क्या आ जाएगा, सी आ जाएगा। बी किसके बराबर आ जाएगा, सी के। तो मैंने क्या किया, मैंने ये किया कि जो ए यूनियन बी और ए यूनियन सी बराबर थे उन दोनों में एक बार इंटरसेक्शन मैंने बी का कर दिया और एक बार मैंने इंटरसेक्शन सी का कर दिया, और वहां से जो है अपने आप भागा भागा दौड़ा दौड़ा बी किसके बराबर आ गया, सी के बराबर आ गया, ठीक है। आप भी इसे ऐसे ही करिएगा। चलिए अगला देखो।